guruji के चरणों में प्रणाम। जय guruji संगत जी, आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्ते, प्रणाम, शुक्राना guruji. आज मुझे सत्संग का अवसर देने के लिए बहुत बहुत शुक्राना। ये एक छोटी सी शिकायत होती थी थोड़े से दिनों से पहले, guruji आप सत्संग करने वालों का कल्याण करते हो, मैंने बड़ी देर से सत्संग नहीं किया। आज यहाँ सत्संग करने के लिए कोई और आंटी आने वाली थी, लास्ट मिनट पे कैंसिल होके मैं यहाँ पहुँच गई। तो जब मुझे पता चला सत्संग मैं करूँगी, I am very emotional at this point कि हमारे guruji, हमारे पिता परमेश्वर इतनी इतनी सी बात के लिए आपका इतना ध्यान रखते हैं। छोटी छोटी सी बात मेरे साथ तो यही होता है। संगत जी, मेरा आ, मैं फ्लोरिडा से हूँ, तो मेरी स्टार्टिंग गुरु महाराज से चार साल पहले से हुई थी। आ, मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगी, जैसे सुना है guruji कहते ਸੀ ਸ਼ਾਰਟ ਵਿੱਚ ਸੁਣਾਈ। ਸ਼ਾਰਟ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਸਾਈਂ ਬਾਬਾ ਨੂੰ ਮੰਨਦੀ ਸੀ ਔਰ guruji ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਫਿਰ guruji ਨੇ अपना रूप दिखाया, अपना मेरे, मेरा गिल्ट दूर किया कि तू साईं ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ नहीं आ रही है, साईं और मैं ਇੱਕੋ ਹੀ ਹਾਂ। That happened and ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਥੋੜੀ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਚ किस तरह साईं, दुर्गा माँ, राम और सब एक ही हो गए guruji के चरणों में, मुझे पता ही नहीं चला। तो मतलब सरेंडर से ही है। guruji महाराज ने इतना प्यार दिया जो सगे माँ बाप से भी कभी नहीं मिलता। छोटी छोटी बातों में प्यार महसूस करना, जब हम सरेंडर कर देते हैं महाराज के चरणों में। वो डिसिप्लिन की बात करते हैं, महाराज को डिसिप्लिन बहुत पसंद था, तो कोशिश करती हूँ कि अपनी ज़िंदगी में डिसिप्लिन ला सकूँ। लेकिन मेरी महाराज के चरणों में थोड़ी देर से दुआ थी कि महाराज मेरी मैं ले लो, मेरी हਉ मैं दूर कर दो, क्योंकि संगत जी हमें पता भी नहीं चलता हमारे पास मैं कैसे है। मैंने ये प्रसाद बनाया, मेरी ये सेवा है, मैंने ऐसा किया, मैंने वैसा किया। सेवा भाव, सेवा सीखना कहीं कहीं किसी किसी सेवादार से ही मिलता है, क्योंकि बॉटम लाइन, अंडरलाइन जब हम सेवा की बात करते हैं, यहाँ ये आ जाता है कि ये मैंने किया, चाहे वो एक ना साथ वाले सेवादार को ही बुलाते हैं, बताते हैं, तो एक मैं आ जाती है, जिसको दूर करने के लिए मैं गुरु महाराज के चरणों में हमेशा दुआ करती हूँ। क्योंकि एक जो बॉर्डर लाइन बिटवीन सेवा और एक प्राउड होता है थोड़ा सा, तो वो दूर करने के लिए तो महाराज ने मुझे दो चार बार ऐसी सिचुएशन में डाला कि आ, संगत दूसरी सेवा संगत से ही कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स हुए, क्योंकि डिसिप्लिन को मेंटेन करना ज़रूरी है। हम सबको सेवादारों की बात माननी चाहिए, क्योंकि वो गुरु महाराज के आ, आ, हमें उनके आदर्शों पर चलने के लिए कहते हैं। उनका कोई पर्सनल इंटरेस्ट नहीं है कि हमें उन्हें मानना चाहिए। और वो मेरा ऐसे हुआ, महाराज ने मुझे जो सेवा दी, तो अब हमारे वहाँ इतनी प्यारी बड़ी संगत नहीं है, अभी फ्लोरिडा में थोड़ी थोड़ी संगत जुड़ रही थी, तो वह जब मैंने कहा कि बोलो मत और खा प्रसाद पूरा ग्रहण करो, तो लोग कहने लगे ਐਵੇਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਬਣਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਐਵੇਂ ਰੋਕਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ I was like Guru ji ਮੈਂ ਛੱਡ ਦੇਣਾ ਹੈ ਸਾਰਾ, ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਸੈਰਾਸੋਟਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਓਰਲੈਂਡੋ ਤੱਕ ਬਦਨਾਮ ਹੋ ਜਾਣਾ ਆ, ਪੂਨਮ ਸਟ੍ਰਿਕਟ ਬਹੁਤ ਆ, ਪੂਨਮ ਆਪਣੀ ਚਲਾਉਂਦੀ ਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ I I was crying to him, I said Guru ji ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਨਾ, ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪੂਨਮ ਪੂਨਮ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜਾਣਾ, ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਆ। I'm a business woman, so I have to think a lot. I'm a mother. And uh, Guruji ਦੇ टेलीपैथी जो आंटी बता रही थी, थॉट आती है आपके मन में। गुरुजी ने कहा ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਚੁਣਿਆ ਆ, ਚਾਹੇ ਤੈਨੂੰ ਪੱਥਰ ਪੈਣ ਜੁੱਤੀਆਂ ਪੈਣ, ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਕੰਮ, ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰੀ ਜਾ, ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਤੂੰ मतलब इंटेंट चेक कर। So anything I want to do now I check कि इसमें मेरा फायदा तो नहीं है, मैं अपने लिए तो नहीं कर रही हूँ, मैं अपनी सेटिस्फैक्शन के लिए तो नहीं कर रही हूँ। अगर मैंने किसी को मना किया उसमें गलती क्या की, क्या इसे मैं और हम्बल तरीके से कह सकती थी? जैसे ऐसे मुंह में हाथ रख के मैं कह देती हूँ तो मैं इसको कैसे बदल सकती हूँ? सत्संग में बीच में बोलता है तो गुरुजी को जो मैंने कहा मेरी मैं ले लो, तो जब लोग अब हर्ट करें, इतनी आदत तो पड़ी नहीं, महाराज पांडा साफ कर रहे हैं धीरे धीरे, तो संगत के बीच में जो ऐसी बासी बातें हुई। और एक बात संगत जी जो मैं शेयर करना चाहूंगी, तो हम दूसरों से करते हैं, एक संगत से तकलीफ हुई तो दूसरी संगत से शुरू करते हैं, देखा उसने ऐसा कहा, लेकिन उसमें भी ना मुझे लगता था कि गुरुजी अब देखा जो सत्संग जो पाठ पूजा किया था वो सब की ऐसी तैसी हो गई, क्योंकि चुगली तो हुई, चाहे वो संगत के साथ ही की, चाहे अपना दुख ही शेयर किया, लेकिन किसी की बात तो उसकी पीठ के पीछे की ना। और ये बहुत ही मेरे लिए मुझे बहुत इम्पॉसिबल लगता था कि कैसे किसी की बात ना करो या किसी की बात ना सुनो। अब माँ भाभी की बात करना चाहती है तो कैसे ना सुनो, है ना? तो वो होता है कि अगर एक सहेली अपना दुख रो रही है तो कैसे ना सुनो। तो मैं अभी धीरे धीरे मैंने क्या किया, थोड़ा डर लगता था कि एक चुगली दस पुण्य का काम खत्म कर देती है, तो कोई किसी की बात करता है ना फोन पे, तो मैं कहती हूँ गुरुजी मैं सुनूंगी नहीं, मैं पांच मिनट फोन को दूर करके फिर हाँ, फिर ओके, फिर <laughs> मेरे को कुछ पता नहीं चलता वो क्या कह रहे हैं, मैं हर थोड़ी देर के बाद हाँ ओके कर देती हूँ। तो मेरी मम्मी कहती है सुना तूने मैंने क्या कहा? मैंने कहा हाँ हाँ सुना। तो कहते जवाब तो दिया नहीं, आज के बाद तेरे से कोई बात ही नहीं करनी, तो कोई सलाह नहीं देती, कुछ नहीं करती, दस मिनट के बाद हाँ हाँ कर देती है। तो मैंने कहा मम्मी मुझे ना किसी और की बातें सुनने से डर लगता है।
कहते क्यों? मैंने कहा वो गुरबानी कहती है ना, चुगली करो चुगली सुनो, आपके सारे पुण्य खत्म हो जाते हैं। पुण्य तो वैसे ही नहीं मिलते क्योंकि पाठ पूजा तो करते ही नहीं, ऐसा मतलब क्या पुण्य कमाते हैं हम, कुछ भी नहीं। और अगर एक चीज की भी महाराज के चरणों में दस मिनट बैठे भी और एक बात किसी की कर दी, वो उसी समय उस हिसाब बराबर कर देते हैं हम लोग। तो मुझे ना guruji से आशीर्वाद चाहिए, बातें नहीं करनी। तो ये चीजें महाराज पांडा खुद ही क्लीन करते हैं। तो कहती हूँ अच्छा माँ कुछ कोई बात नहीं, किसी ने कुछ किया ना कोई बात नहीं, उसकी आदत ही ऐसी है। तो अभी जो लेटली मेरे साथ वो संगत में कॉन्फ्लिक्ट हुए, महाराज पता नहीं क्यों मुझे वो ही आ रहा है कि मुझे शेयर करने हैं। तो मैंने बाद में एक और आंटी से बात की, हम क्यों ऐसी बात करते हैं। एक्चुअली मैंने आरती से भी बात की, आरती हम ऐसा क्यों चाहते हैं कि एक किसी ने हमें तकलीफ दी, हम दूसरे को अपनी सफाई देने के लिए, we want assurance कि नहीं नहीं मैं गलत नहीं थी, दूसरा गलत था, तो वो भी क्यों करना है हमें। तो लेटली फिर मैंने अपना ही नतीजा जो महाराज रोज सिखाते हैं सीखा कि अगर कोई कुछ कर देता है किसी और को बताने की बजाय महाराज को बता दो, उनके चरणों में बैठो कि महाराज मुझे आज तकलीफ हुई है, मेरा दिल दुख रहा है और मैं अपनी दोस्ती भी गंवाना नहीं चाहती, लेकिन इसका क्या करूं मैं, मुझे हर्ट हो रहा है, ताकि वो सुन लेंगे। फिर अपने आप ही मैंने, मैं, मैं, महाराज आप बताते नहीं हो कुछ, तो अपने आप सहेलियों से बात हो जाती है कि किसी हमें एक एज ए ह्यूमन हमें एक अश्योरेंस चाहिए होती है कि यस you are right, लेकिन वो भी क्यों, शायद अपनी मैं को रखने के लिए ही। तो गुरु महाराज ने जो कहा अपना पांडा क्लीन करो, ये हम सब के लिए बहुत जरूरी है संगत जी। ये मैसेज ही आज guruji दे रहे हैं कि डिसिप्लिन को मेंटेन करना और किसी को दुख ना पहुंचाना, इतना प्यारा, इतना बड़ा मोतियों की तरह पिरोया हुआ जो गुरु परिवार सारी दुनिया में है, ऐसा प्यार कहीं नहीं मिलता। मतलब मेरा दिल भागता, मैं कहती हूँ guruji New Jersey में इतनी प्यारी संगत है, अब आरती के घर कल इतना प्यारा हुआ guruji, यहाँ पे बार बार आने को दिल करता है। फ्लोरिडा बहुत दूर लगने लगी है क्योंकि आप सबके साथ यहाँ आके यहाँ की सेवादारों की सेवा भाव मेंटेनेंस सारा कुछ देख के ना बहुत ही खुशी होती है। तो जो हमें हाउ में खत्म करनी है वो हर चीज में मेरा ख्याल से हमें खुद ही क्वेश्चन कर लेना चाहिए अपने से कि जो भी हम कर रहे हैं उसके बीच में हमारा इरादा क्या है, क्यों कर रहे हैं हम लोग, किसको प्लीज करने के लिए कर रहे हैं। तो उसमें अगर हम अपने महाराज देवों के देव महादेव को खुश करना चाहते हैं तो उनको कोई महंगे तोहफे नहीं चाहिए, बड़े भारी भरकम चोले नहीं चाहिए, फूलों की बरसात नहीं चाहिए, हमारा एक शुद्ध हृदय चाहिए और अपना भाव चाहिए। सत्संग छोटे-छोटे बहुत हैं, लेकिन आ, टाइम पता नहीं मेरे पास कितना है क्या।
सत्संग कर छोट संगत जी, मैंने रब को इतना नजदीक नहीं देखा, जब से guruji को पाया है तो रब दोस्त के रूप में मिला है। आज तक चाहे वो साईं बाबा थे, माता थी, भगवान की पूजा करते थे डर के मारे। आज दिया नहीं जलाया तो आज कुछ गलत ना हो जाए, आज बैठ के आरती नहीं की, कुछ नहीं किया, लेकिन जब से guruji के साथ जुड़े हैं वो डर खत्म हो गया है। अब खुद ब खुद मन करता है कि महाराज के पास बैठ जाएं, कोई काम पर तकलीफ आ गई चलो महाराज से शेयर कर लो, रात को सोने से पहले पांच मिनट बैठ जाओ। जो उन्होंने वहमों से दूर कर दिया, वो भक्ति और पूजा इतनी आसान कर दी है कि चलते फिरते महाराज के पास बैठो, कोई नियम नहीं है, कोई रूल नहीं है, तो भगवान ऐसा लगने लगा कि दोस्त बन गए हैं। छोटी सी बात बताती हूँ, उसका एग्जाम्पल। मैं सत्संग कर रही थी, महासमाधि के सत्संग की तैयारी कर रही थी घर पे, और मैंने कल शेयर किया था। तो guruji से बातें करती रहती हूँ मैं, क्योंकि मुझे पता नहीं होता मैं क्या दरबार तैयार करूंगी। मैंने कहा guruji आपके पीछे ना शुक्राना गुरु महाराज की एक लाइट लगी हुई है, उसमें रिमोट खत्म हो गया तो वो हमेशा ग्रीन रहता है। मैं गुरु महाराज को व्हाइट चोला पहना रही थी, मैंने कहा महाराज अगर ये रिमोट होता ना तो मैं लाइट रेड कर देती, रेड और व्हाइट का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है, ये ग्रीन अच्छा नहीं है। खुद ही बातें कर रही हूँ, ऐसे साथ में काम किए जा रही हूँ। सत्संग शुरू हो जाता है तो 10 मिनट सत्संग शुरू होने के बाद मैंने देखा वो लाइट अपने आप रेड हो गई थी। मतलब मेरे आ, मुझे यकीन नहीं आया, आंखों से आंसू बहने लगे कि इतनी छोटी सी बात भी महाराज पूरी कर देते हैं, क्या वो लाइट चलानी रंग। और जैसे ही सत्संग खत्म हुआ सब कुछ, सब संगत चली गई, लाइट दोबारा ग्रीन हो गई और आज तक फिर से वो लाइट ग्रीन ही चल रही है। तो आप बताइए अगर वो इतनी सी ख्वाहिश भी आपकी रहने नहीं देते। और आज सत्संग के बारे में मैंने आरती को एक बार भी नहीं पूछा, मैंने कहा मुझे क्योंकि इतनी दूर दूर से संगत आई हुई है, मेरे मन में था guruji आज ने सत्संग का मौका नहीं दिया, कल्याण करते हो सत्संग सुनवा के, तो थोड़ा सा अपने आप इतना मौका दे दिया। ये रब बहुत प्यारा है, बहुत बहुत दयालु है महाशिव। तो सच्चे भाव से बिना किसी को दुख पहुंचाए अगर हम उनकी शरण में आ जाते हैं तो मांगना नहीं पड़ता, वो आपके दिल की बात को सुन के अपने आप ही पूरा कर देते हैं। तो गुरु महाराज के चरणों में अरदास है कि हम सबको इसी तरह प्यार की माला में पिरोए रखें, हम सब एक दूसरे से प्यार कर सकें, एक दूसरे का साथ बन सकें। जो एक रहीम का दोहा याद आ रहा है, रहमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, टूटे से फिर ना जुड़े, जुड़े गांठ पड़ जाए। तो वो गांठ अगर हम उस गांठ से जितना भी दूर रह सकें हमें उतना रहना चाहिए, चाहे वो दोस्ती में हो, परिवार में हो, जहां अपने रब से हो। जो हमारा रब हमसे नहीं चाहता, अगर वो हम नहीं करेंगे तो हमारी भक्ति में गांठ नहीं आएगी।
शुक्राना आज के दिन के लिए संगत जी, शुक्राना मुझे सुनने के लिए। महाराज कोई गलती हो तो माफ़ करना। Thank you, love you guruji, शुक्राना।